Hi smart people, how are you all? Hopefully you all are doing great and आपका स्वागत है हमारे आज के इस लाइव सेशन के अंदर। फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारी आज की मुलाकात। So you can see cardiac cycle के हम टॉपिक को आज कवर करने वाले हैं एनी how, और इस टॉपिक के अंदर हमें पढ़ना है कि यार क्या होता है cardiac cycle. पहला सवाल हमारे मन में ये आएगा, right? Let's discuss what is this cardiac cycle. तो देखो, whatever the event happens during the time when your heart, uh, your basically pumps the blood through the chambers. तो जो भी इवेंट्स आपके एक हार्ट बीट से दूसरी हार्ट बीट के बीच में होने वाले हैं ना, उन सब इवेंट्स को हम इस cardiac cycle की मदद से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसी को स्टार्ट करते हैं और आगे प्रोसीड करेंगे। आ, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि आपको ये बेसिक सा जो हार्ट का स्ट्रक्चर है वो आता होगा, है ना। तो अगर हम बात करें cardiac cycle के बारे में तो आपको पता है कि it is nothing but the representation of event that happen between one beginning of one heart beat and beginning of second heart beat. So we can say these are the events that happen between, between beginning of one heartbeat and beginning of second heartbeat. तो जो दो हार्ट बीट्स के बीच में जो भी इवेंट्स होने वाले हैं उसको हम as a cardiac cycle define करने वाले हैं। इसके अलावा अगर हम कुछ बेसिक से डिटेल निकालना चाहें तो हम कह सकते हैं कि यार हमें पता है कि आ, कितनी बार आपका जो है हार्ट बीट करता है इन जस्ट वन मिनट। तो हम जानते हैं हमारे पास 72 से 75 ऑन एन एवरेज अगर हम लेके चलें तो इतनी बार हार्ट बीट्स होती हैं in just one minute. These many heart beats we have in one minute mean 60 seconds. आपको पता है एक हार्ट बीट और एक cardiac cycle एक ही बात है, because जब एक हार्ट बीट और दूसरी हार्ट बीट के बीच का जो समय है वही तो होता है cardiac cycle. तो one heart beat is equals to one cardiac cycle also, one heart beat equals to one cardiac cycle. तो I can also say कि यार 75 हार्ट बीट्स अगर हो रही है तो यार 75 कार्डियक साइकिल्स भी हो रही है in just 60 seconds. Now from there I can just calculate the data for one cardiac cycle. तो बताओ एक cardiac cycle को होने में कितना समय लगेगा, तो हम इस 75 को यहाँ ले आएंगे and that's how we can calculate equals to 0.8 second. मतलब कि एक cardiac cycle को होने में 0.8 सेकंड का समय लगता है। Hopefully you understood this one. Next अगर हम यहाँ पे कुछ और टेक्निकल और फैंसी वर्ड्स समझना चाहें तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे इस cardiac cycle के दौरान मैं आपको कुछ नए फैंसी नेम के साथ इंट्रोड्यूस करवाऊंगा। तो एक्चुअली यहाँ पे दो फेजेस होते हैं। वो दो फेजेस कौन से हैं? पहला फेज जो है उसे आप कहते हो सिस्टोल एंड दूसरा फेज जो है उसे आप कहते हो डायस्टोल। एंड मुझे पता है कि आपको इनका मतलब पता है तो मैं इस पर ज़्यादा समय इन्वेस्ट नहीं करूंगा। सिस्टोल का मतलब होता है सिंपली कॉन्ट्रैक्शंस। तो अब देखने वाले हैं हमारे इस cardiac cycle में एट्रियम भी कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और वेंट्रिकल्स भी कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। और वहां मैं कॉन्ट्रैक्शन वर्ड इस्तेमाल ना करके मैं कौन सा वर्ड इस्तेमाल करूंगा, एट्रियल सिस्टोल या वेंट्रिकल सिस्टोल्स। ऐसे ही आपके डायस्टोल का मतलब होता है रिलैक्सेशन। तो जब आपके एट्रियम या वेंट्रिकल्स रिलैक्स करने वाले हैं तो वो फेजेस में हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। Now from here let's start our phases of cardiac cycle. Phases of cardiac cycle. हमारे पास तीन फेजेस आने वाले हैं। सबसे पहला फेज जो होगा उसे मैं कहूंगा आपका एट्रियल सिस्टोल। हालांकि हम जानते हैं कि यार ये एक साइकिल है और साइकिल को आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, पर स्टिल मैं इसको एट्रियल सिस्टोल से स्टार्ट करने वाला हूँ। तो हमें बिल्कुल भी याद नहीं करना है, हमें लॉजिकली सोचना है। तो आप खुद सोच के बताइए कि अगर हमारे पास ये एक मान लो डब्बे वाला हार्ट फिर से बना लेते हैं, ठीक है, इस डब्बे वाले हार्ट में क्या होगा, अगर यहाँ पे हम बात करें तो यार हमारे एट्रियम से और ये आपके क्या है वेंट्रिकल्स हैं, this is right side, this is left side. तो आपको पता है कि यार अब ब्लड जो है कहाँ पे आ चुका है, मान लो थोड़ा बहुत ब्लड मान लो आपके एट्रियम में इकट्ठा हो गया, ठीक है, और हमें स्टार्ट करना है आपके एट्रियल सिस्टोल, तो हम एट्रियम को कॉन्ट्रैक्ट करवाएंगे। अब जैसे ही आपका एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो ब्लड नीचे आना चाहेगा, लेकिन हम जानते हैं कि यार हमारी चाहत है कि ब्लड को हम सिर्फ और सिर्फ वेंट्रिकल्स में ही भेजें, हम नहीं चाहते कि ब्लड जो है वो कहीं और भागे। और आपको पता है यहाँ पे कुछ ओपनिंग्स भी हैं, कौन कौन सी ओपनिंग्स हैं? So we have the openings like superior vena cava, inferior vena cava, coronary vein, we have the pulmonary veins, okay? तो ये ओपनिंग्स भी यहाँ पे प्रेजेंट है। तो अगर हमने इन सारी ओपनिंग्स को क्लोज नहीं किया तो यार ब्लड तो वापस भाग जाएगा, लेकिन हम चाहते हैं कि ब्लड सिर्फ और सिर्फ कहाँ जाए, वेंट्रिकल्स में जाए, और यहाँ भी आपके पास वेल्स हैं। तो पहले क्या करना पड़ेगा, लॉजिकली सोचा जाए तो हम कह सकते हैं कि यार पहले हमें इन सारी ओपनिंग्स को क्लोज करना पड़ेगा। तो first step of this cardiac cycle is going to be atrial systole. और इसमें सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले हम जानते हैं कि जो आपकी, अ, सुपीरियर वेना कावा है, ठीक है, प्लस में इंफीरियर वेना कावा, जिसकी ओपनिंग कौन रेगुलेट करता है, ऑस्टेचियन वेल, ऑस्टेचियन वेल। उसके अलावा आपकी जो कोरोनरी वेन है, है ना, इसकी ओपनिंग कौन सी होती है, थेबेशियन, है ना, इसको साथ में आपकी जो पल्मोनरी वेन है, इन सबको हमें एनी how close करना पड़ेगा, अदरवाइज ब्लड वेंट्रिकल्स में जाने से पहले इन सब ओपनिंग्स में भाग जाएगा। तो we have to close all of them and that's going to be the very first step. Second, खुद सोचो लॉजिकली, अच्छा जो एट्रियम सिस्टोल है वो एट्रियल सिस्टोल करवाता कौन है, एट्रियम की कॉन्ट्रैक्शन करवाएगा कौन? तो एट्रियम की कॉन्ट्रैक्शन करवाता है बिकॉज आप जानते हैं आपका हार्ट कैसा है, आपका हार्ट है मायोजेनिक, बहुत नाजुक है, तो मायोजेनिक हार्ट है तो वो अपने इंपल्सेस खुद बना सकता है। तो वी कैन से इसके पास होता है एस ए नोड और S A node is responsible for atrial systole. इस पॉइंट को भी हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट सोचो क्या होगा, अब देखो हमने ये वाली ओपनिंग्स को क्लोज कर दिया है। अब जब ये ओपनिंग्स आपकी क्लोज हैं तो सेकंड स्टेप क्या होना चाहिए, आपकी, आपकी एवी वेल जो है इसको ओपन करना पड़ेगा। That is how only blood ऊपर से नीचे आ पाएगा ना, तो एवी वेल को ओपन कर दो। Next step, opening of AV valve. अब जब आपने एवी वेल को ओपन कर दिया, नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, क्या होगा याद नहीं करना है, क्या होना चाहिए लॉजिकली सोचो। अब ब्लड क्या होगा, एट्रियम से वेंट्रिकल्स में आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप शुड बी, है ना, blood will flow into respective ventricles, blood flow into respective ventricles. अब ब्लड जो है वो रिस्पेक्टिव वेंट्रिकल्स में नीचे आ जाएगा। नेक्स्ट क्या होना चाहिए? अच्छा, इस पूरे प्रोसेस को कितने समय के लिए आपका एट्रियम कॉन्ट्रैक्टेड स्टेज में रहता है, ये भी एक सवाल है। तो हम कह सकते हैं कि यार 0.8 सेकंड के लिए आपका जो है ये कॉन्ट्रैक्टेड स्टेज में रहेगा, तो आप इस टाइम को भी मेंशन कर सकते हैं। जो एट्रियल सिस्टोल है ये कितने समय के लिए कॉन्ट्रैक्टेड रहेगा, 0.8, सॉरी 0.1 सेकंड के लिए। तो इतना समय के लिए आपका जो एट्रियम है वो कॉन्ट्रैक्टेड स्टेज में रहेंगे, उसके बाद वो रिलैक्स हो जाएंगे, फाइन। और इस दौरान जब आपका एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है उस दौरान वेंट्रिकल्स के साथ क्या हो रहा है, याद रखना कि दोनों एक साथ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करते। उस टाइम पे ये क्या होंगे, ये रिलैक्स स्टेज में रहेंगे। तो हम कह सकते हैं कि इस टाइम पे आपके जो वेंट्रिकल्स है वो डायस्टोल है, ventricles are in diastole, ventricles are in diastole. So that's what we have understood. These are the processes जो पे हमने डिस्कस किए हैं। यहाँ पे आपका एट्रियल सिस्टोल कंप्लीटली खत्म होता है। और यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि बताओ जो वेंट्रिकल्स में फिलिंग हो रही है ना ब्लड की, वो कैसी फिलिंग है, इज दिस रैपिड फिलिंग और स्लो फिलिंग? तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन मतलब एटीपी का इस्तेमाल हो रहा है, मतलब कि रैपिड फिलिंग होने वाली है। तो आप कह सकते हैं कि यहाँ पे एक पॉइंट और ऐड कर लीजिए that there is a rapid filling of ventricles. Ventricles की रैपिड फिलिंग यहाँ पे होने वाली है। होपफुली यू अंडरस्टूड दिस. इसमें कोई भी कैसा भी डाउट हो तो आप मुझे बता सकते हैं, है ना, because we are still live but zero likes. Okay, एक लाइक मैंने दे दिया। चलिए, तो होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा कि एट्रियल सिस्टोल में क्या-क्या होता है। अब बात करते हैं आपके सेकंड फेज के बारे में, जिसे हम कहते हैं क्या, वेंट्रिकल सिस्टोल। ठीक है, सेकंड फेज आएगा आपका वेंट्रिकल सिस्टोल, बिकॉज हम जानते हैं कि एट्रियम के कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद अब बारी आती है किसकी, वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्ट करने की। तो इस वेंट्रिकल के सिस्टोल को मैं थोड़ा और इजी बनाने के लिए मैं इसको फर्दर दो फेजेस में बांट दूंगा। एक को मैं कहूंगा आइसोवॉल्यूमेट्रिक, आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, और दूसरे वाले फेज को मैं कहूंगा period of ejection, period of ejection. ठीक है, दो फेजेस यहाँ पे हम बांटने वाले हैं। पहला आएगा आपका आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, दूसरा आएगा आपका पीरियड ऑफ इजेक्शन। इसमें क्या होगा, अब खुद सोचो, आपको पता है कि यार ब्लड जो है वो नीचे आ चुका है, वेंट्रिकल्स में ब्लड की फिलिंग हो चुकी है। बट हाँ, यहाँ पे एक ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट मैं आपको लास्ट में जाके समझा दूंगा वापस से। एज ऑफ नाउ बस अज्यूम कर लो कि यहाँ पे वन थर्ड फिलिंग हो चुकी है, one third filling of ventricles. इससे पहले जो मैंने आपको एट्रियम सिस्टोल सिखाया है ना, उसमें से आपका ब्लड नीचे आ चुका है, ऐसा आप मान लो। ठीक है, अब क्या होगा, अब हमें वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करवाना है और आपको पता है यहाँ से दो ब्लड वेसल्स हैं, एक ब्लड वेसल यहाँ से ऊपर जा रही है पल्मोनरी आर्टरी, और एक यहाँ से, अगर इसे मैं वापस बनाऊं तो एक तो यहाँ से बाहर जा रही है, मतलब इस वाले पोर्शन से मैं यहाँ बना लेता हूँ इसको, ये देखो जो लंग्स तक जा रही है which is your pulmonary artery, और एक आयोटा यहाँ से नीचे जाएगी, this is aorta and this is pulmonary artery. तो हम जानते हैं कि अब यहाँ पे ये भी दो ओपनिंग्स हैं, यहाँ पे एसएल वेल्व होगी और साथ में हम जानते हैं कि अब हमें यहाँ से ब्लड ऊपर भेजना है, ठीक है। तो पहली बात तो यार एवी वेल्व बंद कर दो because ventricles contract करने वाले हैं, तो क्लोजर ऑफ एवी वेल्व, और उस टाइम पे आपकी एसएल वेल्व अभी भी क्लोज है, ठीक है। तो इसमें दो फेजेस आने वाले हैं, पहला closure of AV valve. Otherwise खुद सोचो कि यार हम वेंट्रिकल्स को कॉन्ट्रैक्ट करना चाहते हैं और वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं और ब्लड अगर वापस से एट्रियम में भाग गया, वो हमें बिल्कुल मंजूर नहीं है। तो पहले आपको एवी वेल्व को क्लोज करना पड़ेगा और अब जो यहाँ से बाहर निकलेंगे आपकी आर्टरी और जो आपकी, अ, वेन्स यहाँ से आयोटा बाहर निकलने वाली है, तो यहाँ पे जो एसएल वेल्व है वो भी बंद ही रहेंगी। तो we can say here SL valve remain close, इस टाइम पे एसएल वेल्व बंद रहेगी। और आपको पता होना चाहिए कि यार जब आपकी जो ये एवी वेल्व है ना, जब ये बंद होती है ना, तो इसके क्लोजर की वजह से एक आवाज़ आती है और उसी को आप कहते हो क्या, एच एस वन साउंड। तो यहाँ पे बनेगी आपकी H S one sound and that's nothing but your lub sound. तो यही वो समय है जहाँ पे आपकी लब साउंड बनती है, ठीक है। नेक्स्ट आएगा आपका पीरियड ऑफ इजेक्शन। अब आप जानते हैं कि हमने एस एल एवी वेल्व बंद कर दिया है, एस एल वेल्व अभी भी बंद है। वेंट्रिकल्स जब कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या होगा, इस एस एल वेल्व को ओपन कर देंगे प्रेशर की वजह से और that's how blood जो है वो ऊपर भाग जाएगा। तो we can say period of ejection second sub phase के अंदर क्या होगा, एस एल वेल्व जो है उसको ओपन कर देंगे और इसकी ओपनिंग की वजह से क्या होगा, blood flow from, from ventricles to pulmonary and aortic artery, ठीक है। अब ब्लड कहां से पहुंच जाएगा, कहां से कहां पे, अब ब्लड जो है आपके इन वेंट्रिकल्स में से निकल के आपकी पल्मोनरी आर्टरी और आयोटिक आर्टरी के अंदर भाग जाएगा। That's what going to happen. तो ये दो फेजेस यहाँ पे आ जाएंगे। कोई पूछ सकता है बताओ ये वेंट्रिकल सिस्टोल कितने समय के लिए चलता है, तो आप कहेंगे 0.3 सेकंड के लिए आपका वेंट्रिकल सिस्टोल जो है चल रहा होता है। और इस दौरान जब आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो आपके एट्रियम क्या कर रहे होंगे, फटाफट से रिलैक्स कर रहे होंगे। तो आप कह सकते हैं यहाँ पे एट्रियल क्या हो रहा है, एट्रियल डायस्टोल हो रहा है, एट्रियल डायस्टोल। एट्रियम जो है वो अभी भी रिलैक्स वाले फेज में है। यहाँ पे आपका वेंट्रिकल सिस्टोल भी खत्म होता है। Let's have a quick summary फटाफट से। आपने पहले एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट करवाया, कुछ याद नहीं करना है, हमें सब कुछ आता है, ठीक है। एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट कराना चाहते हैं तो पहले हमें ये ओपनिंग्स बंद करनी पड़ेगी। Second step AV valve open करना पड़ेगा। तीसरा स्टेप ब्लड जो है वो नीचे वेंट्रिकल्स में आ जाएगा। चौथा 0.1 सेकंड के लिए होता है। पांचवा हम जानते हैं कि इस टाइम पे आपके वेंट्रिकल्स रिलैक्स कर रहे होंगे और रैपिड 1/3 फिलिंग यहाँ पे हो रही है। सेकंड, इसके बाद क्या हुआ, वेंट्रिकल्स फेज में जब आए हम वेंट्रिकल सिस्टोल में, तो क्या किया हमने, जो एवी वेल्व आपकी खुली हुई थी उनको बंद करवाया पहले, है ना, और एसएल वेल्व अभी भी बंद है। फिर जो एसएल वेल्व जो बंद हो रखी थी उसे ओपन करवाया ताकि ब्लड कहाँ पहुँच सके, आपके ब्लड जो है वो आपके, अ, पल्मोनरी और आयोटिक आर्टरी में पहुँच सके। हमने ये करवा दिया, तो यहाँ पे आपका वेंट्रिकल सिस्टोल खत्म हो गया। अब आते हैं आखिरी फेज पे, called as joint diastole. Joint diastole. अब भाई आपके सारे एट्रियम वेंट्रिकल्स थक चुके हैं, उन्होंने कहा कि अब हम सबको रिलैक्स करना है। तो नेक्स्ट आने वाले 0.4 सेकंड के लिए ये सब रिलैक्स करेंगे। तो इसमें क्या होगा, atrium and ventricles both relaxes और डायस्टोल, दोनों रिलैक्स हो जाएँगे। इस वाले फेज को मैं फर्दर तीन पार्ट्स में बांटूँगा, जिसमें से पहला पार्ट क्या होगा, isovolumetric, isovolumetric relaxation. You know what is isolation? Isolation एक तरह की पनिशमेंट भी होती है काफी लाइक कुछ कंट्रीज में, जहाँ पे एक पर्सन को अकेला छोड़ दिया जाता है पूरे रूम के अंदर, तो उस रूम में कोई ओपनिंग्स नहीं है, तो आइसोलेशन मीन्स उसे बंद कर दो। तो सेम हमने किया, जब वेंट्रिकल्स में हमने पहला फेज पढ़ा आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, तो हमारा मकसद था कि यार वेंट्रिकल को आइसोलेट कर दो, तो हमने इस वाली वेल को क्लोज कर दिया। एसएल वेल पहले से बंद थी तो कोई और रास्ता है ही नहीं इसके पास, तो हमने आइसोलेशन ही तो किया, है ना। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको पता है कि यार अब आपके सारे जो चैम्बर्स हैं वो रिलैक्स स्टेज में है, ये सब रिलैक्स हैं इस टाइम पे। तो कौन सी वेल खुली हुई है आपकी, ये एसएल वेल खुली हुई है, इसको बंद कर दो। तो यहाँ पे पहला फेज क्या आने वाला है इसके अंदर, सबसे फर्स्ट फेज आएगा कि आपकी जो एसएल वेल ओपन थी इससे पहले वाले फेज में, ये देखो एसएल वेल जो ओपन थी अब इसे क्लोज कर दो, तो you can say SL valve closes. And आपको पता है जब एसएल वेल बंद होती है तो कौन सी साउंड बनती है, तब इस टाइम पे बनती है आपकी second heart sound, which is nothing but your dub. तो यहाँ पे आपकी डब साउंड बनने वाली है। और इस टाइम पे आप जानते हैं एवी वेल तो वैसे भी बंद रहेगी, तो एवी वेल रिमेन क्लोज, ठीक है सर। अब देखो नेक्स्ट क्या होगा, अब यहाँ पे आएगी, आपको पता है जिस टाइम पे ये सारे वेंट्रिकल, सबसे पहले क्या हुआ था, एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, फिर एट्रियम रिलैक्स हो गया। सुनना ध्यान से, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आ गया इस टॉपिक का एंडिंग में। तो आपका ये जो एट्रियम जब हमने कॉन्ट्रैक्ट कराया तो उस टाइम पे क्या हुआ, ब्लड नीचे आ गया और एट्रियम फिर रिलैक्स हो गया। अब एट्रियम रिलैक्स में है, वेंट्रिकल्स की बारी है कॉन्ट्रैक्ट करने की। जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, एट्रियम अभी भी रिलैक्स में है, तो वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन से क्या हुआ, ब्लड ऊपर भाग गया। अब वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स कर गए और एट्रियम भी रिलैक्स है। जिस दौरान वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे उस दौरान एट्रियम रिलैक्स स्टेज में था और उसमें ब्लड की फिलिंग चल रही थी, मतलब उस टाइम पे थोड़ा बहुत ब्लड इसमें भर गया था। फिर जब आपके वेंट्रिकल्स जो है वो रिलैक्स हुए और सारे चैम्बर्स रिलैक्स हुए, तीसरा फेज आया जॉइंट डायस्टोल। उस टाइम पे भी क्या हो रहा है, एट्रियम जो है वो फिल, फिल हो रहे हैं, है ना। तो आपको पता है एट्रियम में अब थोड़ा बहुत ब्लड जो है भर चुका है because of the पहले वाले टू फेजेस। पहला वाला फेज एट्रियल सिस्टोल, यहाँ पे भी ब्लड की फिलिंग, यहाँ पे तो कुछ ब्लड की फिलिंग नहीं हुई थी, लेकिन हाँ वेंट्रिकल सिस्टोल जिस टाइम पे आपके वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे उस टाइम पे एट्रियम में फिलिंग चालू थी।
तो इस फेज में पहुंचते पहुंचते क्या होगा, आपके एट्रियम में थोड़ा बहुत ब्लड जो है वो भर चुका होगा। अब वो ब्लड क्या करेगा, वो ब्लड जो है ना वो जो एवी वेल्व है, फॉर एग्जाम्पल दिस, जब यहाँ पे एट्रियम में ब्लड भर चुका है तो वो इस एवी वेल्व पे थोड़ा प्रेशर लगाएगा और इस तरीके से एवी वेल्व हल्की सी ओपन हो जाएगी और क्या होगा, ब्लड नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसी वाले फेज में क्या होगा, वन थर्ड वेंट्रिकल फिलिंग्स होने वाली है, that is basically a rapid filling. But कारण क्या है, due to what is the reason here, reason है क्योंकि आपके जो एवी वेल्व है उन पर प्रेशर बन रहा है। तो ड्यू टू, ओहो, due to what reason, we can say due to pressure on AV valve. So जो ब्लड का प्रेशर है वो बन रहा है, इस वजह से ये वाली वेल्व ओपन हुई और वन थर्ड फिलिंग हो गई किसकी, आपके वेंट्रिकल्स की यहाँ पे। फिर क्या होगा, थोड़ा बहुत ब्लड इसमें जो और बच गया होगा ना, मान लो एकदम झटके से ब्लड नीचे आया, पल्स हुई एकदम से, है ना, ब्लड नीचे आया, तो नीचे आने के बाद अभी भी थोड़ा बहुत ब्लड यहाँ जैसे यहाँ पे वॉल्स पे चिपका हुआ है, थोड़ा बहुत ब्लड जो है यहाँ पे चिपका हुआ है, तो वो वाला ब्लड भी नीचे आएगा। जैसे आप नल खोलते हो तो क्या होता है, एकदम से पानी नीचे आता है और फिर क्या होता है, लास्ट में थोड़ा बहुत पानी भी ड्रॉप बाय ड्रॉप नीचे आ रहा होता है। तो वो क्यों आ रहा है नीचे, ग्रेविटी की वजह से। फॉर एग्जाम्पल ये पेन है, इसको मैं छोड़ूंगा तो ग्रेविटी की वजह से नीचे आया, सेम वो ब्लड भी नीचे आ रहा होगा। तो बाकी जो वन थर्ड और फिलिंग होगी ना वेंट्रिकल्स की, वो फिलिंग्स क्यों होगी, that filling is actually because of, that is a slow filling and the reason for that filling is actually your gravity. The reason for that filling is actually gravity. तो ग्रेविटी की वजह से वो फिलिंग हो रही है और आपका जो एट्रियम है वापस से कितना हो चुके हैं, कितना फिल हो चुके हैं, तो वन थर्ड फिलिंग हुई किस वजह से, this one third filling is actually because of, uh, pressure, ठीक है। बाकी की वन थर्ड फिलिंग क्यों हुई, because of, because of gravity. Gravity की वजह से वन थर्ड फिलिंग और हो गई। आपको पता है वन थर्ड प्लस वन थर्ड और प्लस अगर मैं वन थर्ड और कर दूं तो कितना हो जाएगा, कंप्लीट फिलिंग हो जाएगी वेंट्रिकल्स की। और ये जो बची हुई वन थर्ड फिलिंग है ये कब होगी, ये होगी अब नेक्स्ट वाले फेज में। और बताओ नेक्स्ट फेज कौन सा आता है, एट्रियल सिस्टोल। पहले आया एट्रियल सिस्टोल, फिर वेंट्रिकल सिस्टोल और फिर जॉइंट डायस्टोल। और जॉइंट डायस्टोल के बाद क्या होगा, बाद में वापस साइकिल रिपीट होगी, तो वापस आपका एट्रियल सिस्टोल आएगा। और इसी में तो हो रही थी आपकी, आ, रैपिड फिलिंग ऑफ वेंट्रिकल्स, और यहाँ पे कितनी फिलिंग है, वन थर्ड। इस तरीके से आपका जो वेंट्रिकल्स है अब वो इस वाले फेज में कंप्लीटली फिल हो चुके हैं। और जब एट्रियल सिस्टम है वो पूरे फिल हो चुके थे तो ब्लड नीचे आ गया वेंट्रिकल इस वाले में, है ना। एट्रियल सिस्टोल हुआ, एट्रियल सिस्टोल के बाद पहले से ही वो वन थर्ड वन थर्ड फिल थे, अब उसमें वन थर्ड फिलिंग और हो गई because of the atrial systole. अब ये पूरे फिल हो चुके हैं। अब जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ब्लड ऊपर जाएगा।
ठीक है। और फिर नेक्स्ट वाले फेज में क्या होगा, वापस से सेम चीज कि आपके एट्रियम में फिलिंग होती जा रही है, इसी के सेकंड और थर्ड फेज सब फेज में क्या होगा, वापस से one third filling, one third filling, और जब नेक्स्ट फेज आएगा एट्रियल सिस्टोल तो वन थर्ड फिलिंग और हो जाएगी, और इस तरीके से वेंट्रिकल्स पूरे फिल हो जाएंगे, और फिर वेंट्रिकल सिस्टोल में क्या होगा, ब्लड वापस ऊपर भाग जाएगा। ऐसे ये पूरी साइकिल जो है अपने आप में कंप्लीट होती है, and that's how we complete this all three phases of cardiac cycle. Session को एंड करेंगे बस कुछ छोटा सा एक बेसिक सा सवाल करके, एक डायग्राम बना के। जैसे अगर हम इसकी बात करें तो ये आपके पास है एट्रियल सिस्टोल, ये है आपका वेंट्रिकल सिस्टोल, ये है आपका जॉइंट डायस्टोल। इसका समय 0.1 सेकंड, इसका समय 0.3 सेकंड, और कितना बच गया 0.4, वो आ जाएगा इसके अंदर। अब यहाँ मैं आपसे पूछूं, कुछ सवाल है मेरे 1, तो इनके आंसर्स फटाफट से निकालते हैं, that's how we will end this session, right. तो अगर बात की जाए तो हम कह सकते हैं कि एट्रियल सिस्टोल जो है ना, ड्यूरेशन ऑफ एट्रियल सिस्टोल कितना कितना होगा 0.1 सेकंड के लिए। वहीं बात की जाए कि जो ड्यूरेशन ऑफ एट्रियल डायस्टोल है वो कितने समय के लिए है, तो एट्रियम सिस्टोल तो इतने समय के लिए और बाकी टाइम तो वो डायस्टोल कर रहे हैं ना, तो आप कह सकते हैं 0.4 प्लस 0.3 that mean 0.7 second. Next सवाल, वेंट्रिकल सिस्टोल कितने समय के लिए, 0.3 सेकंड के लिए। बट अगर वहीं आपसे मैं पूछ लूं कि बताओ वेंट्रिकल्स डायस्टोल रिलैक्स कितने समय के लिए, तो इसको छोड़ दो बाकी समय, तो आप कह सकते हैं 0.4 प्लस 0.1 that is 0.5 second. Now आपको याद है कि किस टाइम पे आपकी पहली हार्ट साउंड बनी थी, तो आपको याद होगा कि यार आपके वेंट्रिकल सिस्टोल का जो इनिशियल अर्ली फेज था वहां पे आपकी जो एवी वेल है वो बंद हो गई थी। नहीं याद तो देख लो, देखो वेंट्रिकल सिस्टोल का जो पहला फेज था वहां पे आपकी एवी वेल क्लोज हो गई थी, तो यहाँ पे आपकी बनती है कौन सी lub sound, which is your H S first. और जब जॉइंट डायस्टोल था उसके इनिशियल फेज में क्या हुई थी आपकी एसएल वेल क्लोज हुई थी, तो वहां बनी थी आपकी एच एस सेकंड, है ना, first phase of joint diastole. यहां बनती है आपकी डब साउंड। तो आप देख सकते हैं कि यार पहली और दूसरी साउंड के बीच में कितना गैप है, 0.3। लेकिन अगर मैं पूछ लूं कि बताओ दूसरी और पहली साउंड के बीच में कितना है, तो यार साइकिल की डायरेक्शन भी इंपॉर्टेंट है, साइकिल इस दिशा में रन कर रही है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि यहां से वहां पे मतलब 0.4 प्लस 0.1 that mean 0.5 is the correct answer. Done. यहाँ पे हमने ये सब कुछ सॉल्व कर लिया है, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। And that there we end our like you know cardiac cycle है, है ना। बाकी मिलेंगे हमारे आने वाली नेक्स्ट मुलाकात में with this another new topic. If you have any suggestion for me please let me know in the comment section. मुझे बहुत ज़रूरत है कि आप मुझे टॉपिक्स के नाम बताइए कि सर ये टॉपिक आप मुझे करा दीजिए, तो मैं उस टॉपिक को 10 मिनट्स के अंदर या 15 मिनट्स के अंदर ट्राई करूंगा कंप्लीट कराने का। Will see you in the upcoming session. पढ़ाई करते रहें, सेफ रहें, बाय बाय, टेक केयर।